Bigg Boss के घर के अंदर अब चाहत ने जिस तरीके से विवियन के कैरेक्टर पर सवाल उठाए हैं, उससे पूरा घर विवियन के खिलाफ हो गया है। यहाँ पर विवियन को बहुत कुछ सुनने को मिल रहा है और अब करण मेहरा ने तो विवियन पर जो बात कही और विवियन पर जो इल्ज़ाम लगाए हैं, उसे सुनकर विवियन के पैरों तले ज़मीन खिसक गई है। तो क्या हुआ है ऐसा, चलिए हम आपको बताएंगे TV Dhamaka पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। दरअसल घर के अंदर आज जो है सुबह सुबह चाहत और विवियन के बीच में बड़ी लड़ाई हुई। इस लड़ाई में सबसे बड़ी बात तो ये थी कि विवियन ने चाहत के कपड़े उठा कर रखे और चाहत ने इस बात का मुद्दा बनाया कि यहाँ पर विवियन जानबूझकर लड़कियों के कपड़ों के साथ छेड़छाड़ कर रहा है। हालांकि जब करण ने विवियन से ये बात कही तो विवियन के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। विवियन का मानना है कि जब वो बाथरूम एरिया में चल रहा था तब वहाँ पर ज़मीन पर पड़े हुए कपड़े उसके पैरों में उलझ गए और उन कपड़ों को उसने उठा कर रखा। वो तो ये तक नहीं जानता कि आखिर वो कपड़े किसके थे। जब चाहत ने इस बात का मुद्दा बनाया तब जाकर उसे ये बात पता चली कि ये कपड़े चाहत के थे। और यहाँ पर चाहत ने विवियन को लेकर जो बातें कही है वो बेहद झूठ हैं। और यहाँ पर साफ-साफ जो है चाहत ने जिस तरीके से शब्दों का इस्तेमाल किया है वो सुनकर अब विवियन काफ़ी खफा है। उसका ये मानना है कि जिस तरीके से चाहत ने पूरी बातों को गलत तरीके से पेश किया है वो उसे नहीं करना चाहिए था। तो एक बात तो तय है कि यहाँ पर अब विवियन वर्सेस चाहत देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर जिस तरीके से विवियन ने चाहत को लेकर ये बातें कही और करण ने जिस तरीके से विवियन से कहा कि तूने जानबूझकर चाहत के कपड़े उठाकर रखे, तो ये बात सुनकर विवियन के पैरों तले ज़मीन खिसक गई, क्योंकि विवियन ने कुछ भी जानबूझकर किया ही नहीं था। तो आप इस बारे में क्या कहेंगे कि क्या वाकई में चाहत गेम खेल रही है? आपकी क्या राय है इस पर कमेंट में ज़रूर बताएं।